आइए बात करते हैं अगले कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका सबसे पहले तो आप टीवी का वॉल्यूम कम करके बात कीजिए और सवाल करें सवाल आपका सवाल आपका मेरा सवाल मेरा सवाल करीब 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 कंट्रोल हो जाती है लेकिन मेरे को चाहे जब राज को ज्यादा तर नहीं की परेशानी रहती है और प्रेट में गयर सबस्क्राइब मेरा सवाल जी है मेरको लीड में आगी थीक है मैं डायाबिटिक वेशेंट हूँ अग्रेडी ले री हूं और जोंगा बैसली भी लेडिये शुक्राओ तिक मैं समझ गया आपकी एज का पता चल जा जाए तो मैं आपको आसान निश्छा बतालीता हूँ एज आपकी एक सट्पा थाल है मैंनों. disability की से Бोहिए गोली लेनी बदती हूं ठीक है यह बड़ा गलत है कि आपको नेन की गोली लेनी पढ़ती है तो मैं ऐसा ही आपको नुस्खा बताता हूँ जो आपके तमाम रोप पर काम करें और डाइबटीज पर भी काम करें और नीन पर भी काम करें और आपकी नीन की गोली भी पहले दिन से छूट जाए एक सिर्का आता है जिसे जैतून का सिर्का कहते है जैतून का सिरका, ये तीन चमच आप एक गिलास पारी में डालके रोजाना, रात के सामें पिया करें, एक गिलास पारी में डालके छोटे चाय के चमच, आप देखेंगे के पहले दिन से आपको सुकून मिल गया, बिल्कुल दिमागी सुकून और गैस वगारा से भी बहुत रहात होगी और डाइबटीस को भी कंट्रोल यह करता है और बहुत सारे फाइदे इसके आपको जो डाइबटीस की दवाएं के नुकसानात होते हैं वो भी नहीं होने देता आप इसे इस्तिमाल किया करें और पूरा जीवन आप सेहत के साथ गुजार सकते हैं अमित हमारे हां जी बताईए मैं सुन रहा हूं किरा हो जाता है ना हमको पेट में कीरा हो जाता है जी और बोलिये रावन नमारम इंटिमाइश्टिका और गैस बनता है गैस पहले खाना आ जाता था मुँ में आप जानते हैं अनार को हम खाते है इसके बीच और छिल्काब देते हैं अभकी अब वब की बार आप छिलका पह किये नहीं खलके से सुका के इस ko पौडर बनाव लेजी और दोचुट्की अनाः का छिलका का पौडर और दो चुट्की आप लीजे नमक जैटून जैतून का एक रसायन आता है जिसे नमक जैतून कहते हैं यह जायके में नमकी नहीं होता दो चुटकी में इतना आय यह चुटकी हम इसे कहते दो चुटकी जैतुन का नमक और दो चुटकी अनार के छिलके का पाॉडर एक गिलास पानी मिला का रोजाना पी लिया करें आपकी दोनों समस्याइं का हल होना मुमकिन अगले कॉलर है हरियाना से हमारे साथ डॉली स् मेरे पूरी बास ओले ना को बोलिए पेट में इसना अपारा भी रहता है और जैसी बोर ज्यादा बंती है साफ भी नहीं असा पेरों में बेचैनी रहती है पूरी बोली मेरी काम नहीं बेचैनी साथी रहती है वेरों में फेट हैं पार ही सांगे ब्रैंट ममाना अग्याच अघन, कि बातों इस मेरे बड़ रहा है वजन भी मेरा बढ़ रहा है तो। तो इससाथ चाल सी लंगित में अःत्र ब्ंधटत की अगता है थीखे थीख अगर नहीं कराया हो तो आप करा ले यह सब जो आपको पॉबलम थाइराइड हो सकता है आपको तो एक बार करा ले थाइराइड का टेस्ट और यह कलोंजी नमक आप आधा गिराम पानी में मिलाकर पियें एक बार कमजकम और जरुत पड़े तो दो बार भी ले स सकते हैं इसे लेना शुरू करें आपकी जिस दिन से लेंगे उसी दिन से आपकी एसिटी गैस और अनीजी नैस यह सब खतम होने लएगे पहले इसको ठीक कर लिए फिर दद के लिए आप गौन स्याह लेना जब यह ठीक हो जाए तो गौन स्याह लेना और वह अधा-धा ग्रा और आपका ठीक होना मुम्किन है दिली से हमारे साथ मीरा स्वागत है मीरा जी नमस्ते हैं साब जी आदाब मीरा जी मुझे मेरी उमर 45 है और मुझे जैसे कौनी की हडियों में जर्द रहता है और अंडर आम के नीचे जैसे कभी-कभी ना जैसे काला हो जाता है पंगस होती है लेकिन दवाई लेती हूं तो ठीक हो जाता है और तीन-चार महीने बाद फिर हो जाता है और मेरे डेंडरस भी है और बाल भी बहुत जड़ते हैं थायराइट का टेस्ट कराया कभी आपसे नहीं डोक्टर साब थायराइट तो टेस्ट नहीं करवाया पच्छा बच है अगर तायराइड है तो और तायराइड नहीं है तो फिर आपको मैं मताता हूं घिँे 45 साल के बाद हर शक्षक को जो भी y legitimately प्यानि चाल ऐसे और तो यह मर्द उसके जिसम में कुछ chemical कल बनने समझ दियू तो हर शख्स को मल्टी विटामिंस और कैल्डियम लेना चाहिए यह आप लेना शुरू करे हैं और एक हफ्ते में बस एक ही लेना है अक्सर डॉक्टर रोजाना दो दो दे देते हैं तो उससे फिर एक और परिशानी हो जाती है के पत्री हो जाती है तो एक हफ़ते में एक आप ले जिन्दगी भर जो भी पैतालिस साल के जादा के हैं केलिशियम मल्टी विटामीज जिंक और यह सब उसमें होता है ताबा जिं कराना जरूरी है जो आप सिम्टम बता रहे हैं वो उससे बिलते जुलते हैं मैं दुआ करूंगा कि ना हो अगर हो तो फिर आप वह एक बड़ा काम्याब रस्का है जिसने लाखों लोगों को फाइदा पहुंचा है और वह यह है के 300 ग्राम धनिया 100 ग्राम आंवला 100 ग्रा पानी के साथ अगर लिया जाए तो थायराइड वालों का ठीक होना मुम्किन है और यह बगर थायराइड के भी लिया जा सकता है बिजनौर से इंद्र हमारे साथ स्वागत है आपका जी सवाल करें अपना यह सवाल यह करें जो इसमा गैस बनता है आपको तो तो दो कि गैस के लिए हमें अपना आमाज से ठीक रखना चाहिए यह अगर अपना काम सही ना करे तो गैस बढ़ जाती है आशिड बढ़ जाते हैं कुछ को हलकी गैस बनती है जो उपर की टरफ जाती किसी को भारी गैस बनती जो नीचे की तरफ जाती है तो तो प्रम पानी पांच बार पीने से बही गैस का बनना रुख सकता है एक गंञाब धूप में चलने से भी पे projets ही खो जाता है अगर बहुत ज्यादा रोग हो तो अलशी भूने और हलका सा भून कर पौडर बना ले और इसको खाया करें एक चम्प सुबा एक चम्म शाम और अगर इससे भी काम ना चले तो इस अलशी में नमक जैतून मिला लिए जैतून का एक नमक आता है जो नंकीन नहीं होता जाइकमें और अधाधा घ्राम इसमें मिला कर दिन में सबिरी आपके पीट के तमाम मामखला का ठीक होना मुंकिन है जी तो इंद्र जी आप ठीक हो जाएंगे आपको जो पेट इनके लिए वो बहुत सारे treatment करा चुके होते हैं लेकिन तब भी उन्हें फायदा नहीं मिलता है लाब नहीं उठा पाते हैं सिर्फ और सिर्फ treatment में अपना घर्चा ही करते रहते हैं धन ही धन नश्ट करते रहते हैं क्योंकि दर्श को ये तो धन नश्ट करने वाली बात ही है क्योंकि लाइफ कारेक्रम है दर्श को रोग संबंदी आप लोग कोई भी प्रश्न कर सकते हैं नुस्के जान सकते हैं सिर्फ आप लोगों को करना क्या है इन नमबर्स पर तुरंट कॉल करना है जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पर लगतार दिखाया जा रही है जी आपकी आवास ठीक नहीं आ रही है आप नेटवर्क शेत में आके बात कीजिए आपके वाद बहुत कट-कट के आ रही है हम कुछ नहीं समझ पा रहे हैं हमें सुगर की दिखाया जी शुगर की अच्छा जी और जी चुनिना पर लोगों पर दन रहता है ठीक ठीक एज यह साथ सार है साथ सार चा देखिए जिसको डायबिटीज पीशे लग गई उसको कुछ ना कुछ नुक्सान पहुचाती रहती है जो दवाई आप खाते हैं डायबिटीज की वो खाया करें लेकिन एक ऐसी भी रो मैटेरियल एक आता है एक सिर्का है जिसे जैतून का सिर्क कहते हैं अगर यह तीन चमच छोटे चाय के चमच रात को पानी में मिलाकर पी लिया जाए रात को और दिन में भी पी सकते हैं जिनको ज्यादा प्राबलम है तीन चोटे चाय के चमच एक गिलास पानी में मिलाकर तो डायबिटीज से होने वाले नुखसानात को यह रोकता ह और हमारा जीवन क्योंकि बहुत कीमती है और डायपटीज पीछा छोड़ती नहीं है, तो ये हमारे जीवन को सहत के साथ गुजारने मदद करता है, डायपटीज को भी कंट्रॉल करता है, पेट के रोगों को भी कंट्रॉल करता है, और इनफेक्शन को भी कंट्रॉल करता है, लीवर का भी ख्याल लगता है तो अगर आप ले सकते हैं तो जैतूल का सिट का तीन चमज कम ऐसक्म एक बार जु़ूरने जो बहुत बड़े रोगी हैं वो दो बार भी ले सकते हैं आपके समस्या का हल होना मुंफिर है मनिश्य हमारे साथ स्वागत है आपका मेरी पापा के लिए बूछना था, उनकी एज है 50 ठीक है और उनको थूड़ी सांस की प्रॉबलम में और घुटनों में मतला प्रॉबलम रहती है उनको सूजन और चलने में असे रहता है जैसे थोड़ा टेड़े से होकी चलता है अगर लहसन खा सकते हैं तो जब खाना खाते है ना तो चार से लहसन चील के उनके खाने के साथ में देदिया करें उनसे खाएं के एक निवाले में एक लहसन चबा के खा ले और फिर बाद में सारा खाना खा लें ऐसे चार पांच लहसन छे लहसन जितना भी उखा सके निवाले के साथ खाएंगे तो बुरे नहीं लगते लेकिन ये सांस के रोख को उनका अच्छा कर सकते हैं और दिल का बड़ा ख्यार लखेंगे बीपी का बहुत ख्यार लगते हैं ये मामूली सी देखने की चीज़े लेकिन रोज खिलाया करें उने और ये जो है उनका दर्द है इसके लिए एक गौंड आता है गौंड सिया काला गौंड इसे कहते हैं नकली बहुत मिलता असली ल तो पिता जी का ठीक होना मुमकिन है अगले कॉलर है सहरनपूर से हमारे साथ श्याम सिंग जी स्वागत है आपका अध्य नमस्कार जी नमस्कार जी आदव जी श्याम जी आदा बताईए क्या सवाल है अध्यार पेट में गणवर है गैस बनती है बहुत तो नीचे को निकलती है पेट साब नहीं होता है अच्छा नीचे को निकलती है ठीक है अच्छा दिखिए पांच बार आपको गरम पानी पीना है और एक गंटा पैदल चलना ह धूप में अगर चल नहीं सकते तो धूप में बैट जाएए बस ये भी काफी है और अपने खाने में अपने घर में जो खाने बनाने के जिम्मेदार हैं उन से कहिए कि इतनी अद्रक और इतना लहसन डाला करना देखिए जैसे मैं हाथ कता रहा हूं हमारी महिलाएं जड़ जिनत शायद कुछ नस्खा की जरुवत है क्यों कोई लाकों लोग सुनते हैं तो एक आता है जैतून का नमक ये देखने में नमक जायके में नमकीन नहीं होता ये सो दो सो ग्राम कहीं मिल जाए असली तो आदा ग्राम एक ग्लास पानी में मिलाकर पी लिया करिए दिन में एक बार या दो बार बस काफी है आपके पेट के रुगों के लिए और ये आपके पेट को मजबूर करेगा कि वो अपना काम अच्छे से करें और आप सेहत मत जिन्दगी गुजार सकते